Hello everyone, welcome back to my another video. Guys, अगर आपके gbwhatsapp में you need the official WhatsApp to use this account वाला प्रॉब्लम आ गया था तो कैसे इसको फिक्स करना है, यानी कि दोस्तों अगर आप इसमें री लॉगिन नहीं कर पा रहे हो और आपको नया whatsapp जैसे वो official whatsapp चलाना पड़ रहा है, तो ऐसे में कैसे इसके data को आप backup करोगे अपने whatsapp में, यानी ओरिजिनल whatsapp में कैसे इस data को आप transfer करोगे, इस वीडियो में हम इसी बारे में बात करने वाले हैं। ठीक है, तो यहाँ पे सबसे पहले इसका जो आपको करना है ना, gbwhatsapp जो आप यूज करते थे उसको आपको ओपन करना है और ओपन करने के बाद यहाँ पे आपको एक ऑप्शन दिखेगा restore backup का। ठीक है, तो यहाँ पे क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद ऐसा कुछ आ जाएगा restore फिनिश्ड करके, और आपका बैक वाला स्क्रीन आ जाएगा, यानी कि gbwhatsapp बंद हो जाएगा और वहाँ पे restore फिनिश्ड लिख के आ जाएगा। ठीक है, तो इसके बाद आपको क्या करना है गाइस, इसके बाद आपको official whatsapp डाउनलोड करना है। ठीक है, अगर आपको official whatsapp नहीं है आपके फ़ोन में तो सिंपली आपको क्या करना है, जाना अपने प्ले स्टोर पे, प्ले स्टोर पे यहाँ पे आके सर्च कर लेना है whatsapp. ठीक है, whatsapp सर्च करोगे तो यहाँ पे आपको whatsapp आ जाएगा। तो यहाँ पे आपको जो भी whatsapp चलाना है आप whatsapp मैसेंजर ही चलाना, आप बिजनेस वाला अकाउंट मत यूज़ करना अगर आपके gbwhatsapp था तो। ठीक है, तो यहाँ पे इसको आपको इंस्टॉल कर लेना है प्रॉपर। इंस्टॉल करने के बाद आपको क्या करना है गाइस, आपको यहाँ से जाना है बैक। बैक आने के बाद यहाँ पे आपको आ जाना है माई फाइल्स में। माई फाइल्स में आने के बाद दोस्तों यहाँ पे डिवाइस स्टोरेज पे जाना है। डिवाइस स्टोरेज पे जाने के बाद यहाँ पे आपको ऑप्शन दिखेगा android का। ठीक है, तो android वाले ऑप्शन में जाना है और यहाँ पे फिर आपको तीन मिलेगा, data, मीडिया और OBB। तो यहाँ पे आपको क्या करना है गाइस, आपको जाना है मीडिया पे। मीडिया पे आने के बाद यहाँ पे आपको एक वो मिलेगा folder com dot G B WhatsApp. ठीक है, तो आपको क्या करना है, इस पर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आपको ऐसा कुछ मिल जाएगा gbwhatsapp का फोल्डर। तो यहाँ पे फिर से इसको क्लिक कर लेना है। क्लिक करने के बाद आप यहाँ पे आपको तीन फोल्डर देखने को मिलेंगे, बैकअप्स, डाटाबेस और मीडिया का। ठीक है, तो आपको क्या करना है गाइज, यहाँ पे आपको डाटाबेस पे क्लिक करना है और यहाँ पे message, message store dot D B dot crypt fourteen यहाँ पे ऐसा देखने को मिलेगा। और मैं आपको बता दूं, अगर आप backup में जाते हो तो यहाँ पे भी आपको ऐसे ही देखने को मिलेगा, यानी chat setting backup dot D B. और यहाँ पे काफ़ी डेट के साथ आपको काफ़ी data देखने को मिलेंगे जितना आपके फ़ोन में data होगा। ठीक है, तो आपको क्या करना है गाइस, इसको सारे को क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पे आपको मूव का ऑप्शन देखने को मिलेगा, मूव कर देना है। मूव करने के बाद android में आना है। android में आने के बाद फिर से मीडिया में आना है। मीडिया में आने के बाद अब यहाँ पे आपको कॉम डॉट whatsapp का यहाँ पे अकाउंट देखने को, फोल्डर देखने को मिलेगा। इस पर आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद whatsapp में आना है। whatsapp में आने के बाद यहाँ पे backup का फोल्डर देखने को मिलेगा। तो आपको क्या करना है, मूव टू हियर पे क्लिक कर देना है।
और आपको क्या करना है, कीप बोथ या फिर रिप्ले दिस फाइल कर देना है। और यहाँ पे मैं कीप बोथ कर लेता हूँ, यानी कि दोनों को मैं यहाँ पे रखना चाहता हूँ। तो यहाँ पे सक्सेसफुली ये हमारा transfer हो गया backup का फाइल। ये डाट डाटाबेस का है, तो यहाँ पे आपको क्लिक करना है और इसको मूव करना है। मूव करने के बाद सिंपली फिर से वही प्रोसेस, android मीडिया, फिर आपको कॉम डॉट whatsapp में जाना है और whatsapp में आके यहाँ पे डाटाबेस पे क्लिक करना है। डाटाबेस पे क्लिक करने के बाद मूव टू हियर और यहाँ पे कीप बोथ पे आपको क्लिक कर देना है। ध्यान रखना है, कीप बोथ करने से क्या होगा कि आपका नया पुराना दोनों वहाँ पे data देखने को मिलेंगे। और यहीं पे मीडिया का है, मीडिया तो आपके फोल्डर में वैसे भी रहता है। अगर आप मीडिया में जाओगे तो यहाँ पे जितने भी इमेज या फिर वीडियो आपने शेयर किया होगा तो यहाँ पे सारे देखने को मिल जाएंगे। तो इसको transfer करने की कोई ज़रूरत नहीं है, आप यहीं से उसको देख सकते हो, ठीक है। अब इसके बाद आपको करना है गाइस कि आपको अपने whatsapp में लॉगिन करना है। लॉगिन करने के बाद आपको वहाँ पे restore वाले ऑप्शन पे क्लिक करके अपने whatsapp के data को वहाँ पे restore कर लेना है, ठीक। backup restore करोगे ना तो यहाँ पे सारे data आपको यहाँ पे देखने को मिल जाएंगे, ठीक है, आपके नए वाले whatsapp में यानी official whatsapp में। तो ऐसा करके आप बहुत ही आसान तरीके से gbwhatsapp का जो data है वो अपने official whatsapp में ला सकते हो। तो I hope guys आपको वीडियो पसंद आएगा, वीडियो अच्छा लगा हो, वीडियो इन्फॉर्मेशन लगा हो, इन्फॉर्मेटिव लगा हो तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। फिर मिलता है अगले वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय, नमस्कार, अस्सलाम वालेकुम।